हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका DMarketing Wall में। मेरा नाम है अभिषेक। दोस्तों आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है बेस्ट वेब डिजाइन सॉफ्टवेयर्स। तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको कुछ ऐसे बेस्ट वेब डिजाइन सॉफ्टवेयर बताने जा रहा हूं जिससे आप अपने वेबसाइट को बिल्ड कर सकते हो। इनमें से कुछ ऐसे सॉफ्टवेयर है या फिर कुछ बिल्डर्स कह सकते हैं हम जो वर्डप्रेस के साथ मिलकर काम करते हैं, और एक दो ऐसे हैं जो बिल्कुल ही एक अलग लेवल पे काम करते हैं जिनका जहां पर आपको वर्डप्रेस की रिक्वायरमेंट नहीं होती। ठीक है, डोमेन, होस्टिंग, वेबसाइट बिल्डर सब कुछ आपको अलग देखने को मिलेगा। ठीक है गाइस, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहना ताकि आपको समझ में आ जाए कि आपको कौन से वाले के साथ अपने वेबसाइट को बिल्ड करना चाहिए। तो इससे पहले कि वीडियो को स्टार्ट करें, आप जल्दी करें चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस, ताकि जब मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं।
ओके गाइस, तो अब हम आ गए हमारे लैपटॉप स्क्रीन में और यहाँ पर मैं आपको पांच ऐसे वेब डिज़ाइन सॉफ्टवेयर बता रहा हूँ जो कि मार्केट में अभी सबसे बेस्ट चल रहे हैं और आप इन सॉफ्टवेयर्स का यूज़ करें। एक्चुअल में ये एक वेबसाइट बिल्डर कह सकते हैं हम, या फिर एक कम्प्लीटली होस्टेड साइट कह सकते हैं जहाँ पर हमें डोमेन होस्टिंग सब मिल सकते हैं। ठीक है, इनमें से कुछ ऐसे होंगे जो कम्प्लीटली होस्टेड होंगे और कुछ ऐसे होंगे जिनको आपको वर्डप्रेस के साथ यूज़ करना है। ठीक है, तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। हमारे सबसे पहला जो प्रोडक्ट है यहाँ पर वो है सीड प्रोड। अब गाइस सीड प्रोड में ऐसा रहता है कि आ, ये एक वेबसाइट बिल्डर है, drag and drop website builder है जो आप वर्डप्रेस के साथ इंटीग्रेट कर सकते हो। मतलब आप वर्डप्रेस इंस्टॉल करते हो अपने होस्टिंग पर और उसके बाद आप सीड प्रोड को वहाँ पे यूज कर सकते हो जो कि एक वेबसाइट बिल्डर रहता है। जैसे कि आपने एलिमेंटर देखा होगा, ठीक है, एलिमेंटर जो है बहुत सारे लोग यूज करते हैं, डेफिनेटली एलिमेंटर बहुत अच्छा ऑप्शन रह सकता है। लेकिन एलिमेंटर के अलावा की अगर हम यहाँ बात करें जैसे कि सीड प्रोड है, सीड प्रोड एक बहुत ही अच्छा वेबसाइट बिल्डर है और जो भी आप यहाँ पर बिल्ड करते हो वो कम्प्लीटली रेस्पॉन्सिव होगा, यानी कि मोबाइल फ्रेंडली रहेगा। ठीक है, आप जो भी डिज़ाइन मतलब वेबसाइट अगर बिल्ड करते हो तो पीसी में हो चाहे टैबलेट में हो चाहे मोबाइल में हो, सब जगह आपको ऑटोमेटिकली वो रेस्पॉन्सिव हो जाता है। ठीक है, और ये जो बिल्डर रहता है ये काफ़ी ज़्यादा फास्ट रहता है और यहाँ पर आप सभी चीज़ें कर सकते हो, जैसे कि आप वू कॉमर्स का इंटीग्रेशन कर सकते हो, सारी चीज़ें यहाँ पर बहुत अच्छे तरीके से काम करती है। और दो सौ से भी ज़्यादा आपको यहाँ पर प्री डिज़ाइन टेम्पलेट्स देखने को मिलेंगे जो कि सारे के सारे फास्ट होंगे, रेस्पॉन्सिव होंगे और एस ई ओ फ्रेंडली होंगे। ठीक है, तो ये एक फायदा रहता है सीड प्रोड के साथ। और सारी की सारी जो फंक्शनैलिटी होती है वो आप सिंपली ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हो, कुछ इस तरीके से। लेफ्ट से ड्रैग किया, राइट में डाला। अपने इमेजेस, स्टॉक इमेजेस आपको यहाँ पे बहुत सारे भर भर के स्टॉक इमेजेस मिलेंगे। ठीक है, वो एक एक्स्ट्रा आपके पास ऑप्शन रहता है कि आपको स्टॉक इमेजेस जो है वहाँ पर भर भर के मिलेंगे। दो लाख से भी ज़्यादा स्टॉक इमेजेस आपको इन सभी में देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, तो एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन रहता है वर्डप्रेस के साथ इंटीग्रेट करके आप इसको यूज करते हो सीड प्रोड को। और प्राइसिंग भी यहाँ पर रहेगी, अगर आप इसको प्राइसिंग को अगर हम एक बार चेक कर लेते हैं, यहाँ पर अभी हमें अच्छा खासा डिस्काउंट यहाँ पे देखने को मिलेगा। बेसिक का जो पर ईयर की जो प्राइसिंग रहती है वो सिर्फ चालीस डॉलर रहता है पूरे साल के लिए, तो आप इसका यूज कर सकते हो। ये वन साइट के लिए होगा, ये थ्री साइट, ये फाइव साइट और ये अनलिमिटेड साइट के लिए, जो कि डिपेंड करता है एजेंसीज के लिए काम आती है, ये पर्सनल यूज के लिए नहीं होता है, ये एजेंसी के लिए होता है। जो पर्सनल यूज के लिए जो हम करते हैं या तो बेसिक या फिर प्लस का आप यूज कर सकते हैं। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की तरफ जो कि है डीवी। अब डीवी बिल्डर जो है अगर आपको फ्री में चाहिए तो आप फ्री में भी ले सकते हो, ठीक है। मैं आपको एक लिंक डिस्क्रिप्शन में दूंगा, वहां से अगर आप होस्टिंग परचेस करते हो तो आपको फ्री में मिल जाएगा। और इसके अलावा ब्लू होस्ट की होस्टिंग पे अभी अच्छा खासा डिस्काउंट हमारे लिंक के थ्रू आपको मिलेगा, तो ब्लू होस्ट का भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाके आप एक्स्ट्रा टेन परसेंट का डिस्काउंट वहां से ले सकते हो। ऑलरेडी कंपनी का सिक्सटी फाइव परसेंट तो चल ही रहा है और हमारे लिंक के थ्रू आपको टेन परसेंट का एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी देखने को मिलेगा, तो ब्लू होस्ट का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब गाइस डीवी की अगर बात करें तो ये मेरा फेवरेट है, क्योंकि डीवी जो है ना मतलब आठ सौ से भी ज्यादा प्री डिजाइन टेम्पलेट्स आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं, स्टॉक इमेजेस मिलते हैं और बहुत ही कमाल का मतलब एक मतलब इसमें आप जब वेबसाइट बिल्ड करोगे ना आपको बिल्कुल एकदम एफर्टलेस काम होगा, मतलब आपको बिल्कुल एफर्ट लगाने की जरूरत नहीं है, इतना ईजी टू यूज है डीवी। मैं तो कहता हूँ एलिमेंटर का कोई मुकाबला नहीं है अगर हम बात करें डीवी का तो, तो डीवी इतना ईजी होता है यूज करने में, ठीक है। तो डीवी बिल्डर का आप यूज कर सकते हो अपने वेबसाइट को पेज बिल्डिंग मतलब वेबसाइट बिल्ड करने के लिए, लैंडिंग पेजेस वगैरह आप इसमें कमाल कर सकते हो। इनका जो रिव्यू है आप चेक कर सकते हो ट्रस्ट पायलट पे वगैरह, आप इनका रिव्यू चेक कर सकते हो, बहुत ही कमाल का रिव्यू और बहुत ज्यादा लोग इसके यूज करते हैं, मिलियंस में लोग डीवी का यूज करते हैं। ये एलिगेंट थीम्स का ही प्रोडक्ट है, तो डीवी बिल्डर का आप यूज कर सकते हो क्योंकि डीवी बिल्डर बहुत ही अच्छा एक ऑप्शन रहता है। अगर आप होस्टिंग परचेस करते हो, जो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में वहां से अगर लेते हो तो आपको डीवी बिल्डर फ्री में मिल जाएगा, नहीं तो आप डीवी बिल्डर खरीद भी सकते हो, ठीक है। तो एक कमाल का ऑप्शन ये रह सकता है। अब इसके बाद आता है बीवर बिल्डर। अब गाइस बीवर बिल्डर का तो नाम आपने काफी बार सुना होगा, क्योंकि डीवी बिल्डर, बीवर बिल्डर और एलिमेंटर ये तीन ऐसे कंपनीज है जो हमेशा कंपटीशन में रहती है, ठीक है। पहले बीवर बिल्डर का बहुत ज्यादा नाम सुनाई देता था, आज के डेट में बीवर बिल्डर थोड़ा सा कहीं कम, कहीं ना कहीं कम इसका हो गया है। जब से डीवी और एलिमेंटर इतने आगे बढ़े तो कहीं ना कहीं उस लेवल पर, जैसे हमने सुना ही है, जैसे नोकिया के फोन्स जो है वो बहुत आगे चल रहे थे और एक टाइम क्या हुआ दूसरे फोन्स अपग्रेड होने लगे और नोकिया इतना नहीं कर पाया। लेकिन वैसा सीन नहीं है, आउटडेटेड बिल्कुल भी नहीं हुआ है। डीवी बिल्डर को भी आज के डेट में बहुत सारे लोग यूज करते हैं और पर डे कम से कम मतलब लाखों में लोग डीवी बीवर बिल्डर को इंस्टॉल करते हैं, तो ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन कहीं ना कहीं हल्का फुल्का जो है एडवांटेज डीवी के पास ज्यादा रहता है। और अगर यहाँ पे जो प्राइसिंग होती है नाइन्टी नाइन डॉलर से शुरू होती है और देखने में एक बार लगता है सीड प्रोडक्ट से ज़्यादा महंगा है, लेकिन क्या सीड प्रोडक्ट्स के कंपैरेटिवली आज के रेट में भी बीवर बिल्डर को लोग ज़्यादा यूज़ करते हैं, ठीक है। तो बीवर बिल्डर भी अच्छा ऑप्शन होता है। यहाँ पर भी आपके पास दो लाख से भी ज़्यादा स्टॉक इमेजेस आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। और इसके अलावा रेस्पॉन्सिव फास्ट बिल्डर है ये, मतलब यहाँ पे रेस्पॉन्सिव जो थीम्स है वो आपको मिल जाएंगे और तीन सौ से ज़्यादा टेम्पलेट्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, जो कि आप अपने सिंपली उसका यूज़ कर सकते हो। और सिर्फ आपको अपने वीडियोस को और इमेजेस को आप एडिट करना होता है, टेक्स्ट वगैरह आप चेंज कर सकते हो, डायरेक्टली मोबाइल फ्रेंडली होगा, रेस्पॉन्सिव टेम्पलेट्स होंगे सारे के सारे, पीसी, लैपटॉप, टैबलेट्स, मोबाइल्स सभी के अंदर बिल्कुल एकदम प्रॉपरली आप ड्रैग और ड्रॉप करो, रेस्पॉन्सिव करने का काम बिल्डर करेगा, ठीक है। आपको ज़्यादा कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, सिंपली आप जो कुछ भी करोगे वो रेस्पॉन्सिव ही बनेगा, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको देखने को मिल जाती है।
प्राइसिंग मैंने आपको बता दिया, अब आपको डिसाइड करना है कि आपको कौन सा यूज करना है। इसके बाद आता है वेब डॉट कॉम। अब गाइस वेब डॉट कॉम की अगर हम बात करें तो वेब डॉट कॉम टोटली एक अलग चीज है। यहाँ पर मतलब आपको इसको वर्डप्रेस का एक ऑल्टरनेटिव मानना है, ये वर्डप्रेस के साथ मिलके नहीं चलता है, ये वर्डप्रेस का एक ऑल्टरनेटिव है। यहाँ पर आप वर्डप्रेस के प्लगइन्स वगैरह यूज नहीं कर सकते, यहाँ पर आप पूरी तरीके से इसको यूज कर सकते हैं वेब डॉट कॉम को, यानी कि आपको डोमेन, होस्टिंग, वेबसाइट बिल्डर सब कुछ आपको वेब डॉट कॉम में मिलेगा, ठीक है। सारा सब कुछ जो टेम्पलेट रहेगा वेब डॉट कॉम का रहेगा, आपको मतलब कुल मिला के एक तरह से विक्स जैसा काम करता है ये, ठीक है। तो यहाँ पर आप वेब डॉट कॉम से आप वेबसाइट बिल्डिंग कर सकते हो और बहुत ही ईजी है, ड्रैग एंड ड्रॉप है, आपको सारी चीजें एक ही जगह मिले। आपको एक वर्डप्रेस की एक टेक्नोलॉजी का अलग से सीखने की जरूरत नहीं है, आप वेब डॉट कॉम पर डायरेक्ट सकते हो। अब बस ये है कि यहाँ पर जो प्राइसिंग रहती है वो थोड़ा सा, क्योंकि वर्डप्रेस फ्री ऑफ कॉस्ट होता है तो इसलिए आपको सीखना पड़ेगा। अब ये जो है फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं है, पैसे देने पड़ेंगे, तो आपको यहाँ पे सीखना कुछ नहीं है, बस ड्रैग एंड ड्रॉप से अपनी वेबसाइट को बना सकते हो, ठीक है। बाकी सारी फंक्शनलिटी बिल्कुल सेम है कि अगर हम बात करें ड्रैग एंड ड्रॉप का जिस तरीके से काम रहता है वैसे ही सारा सब कुछ है। तो जो वेबसाइट आप बनाना चाहते हो वेबसाइट आप यहाँ से बना सकते हो, ऑनलाइन स्टोर हो चाहे कुछ भी हो, सारी फंक्शनलिटी इसके अंदर प्री बिल्ड है। आपको सिर्फ और सिर्फ सारी फंक्शनलिटी को खाली ड्रैग एंड ड्रॉप करना है, वो सारा काम यहाँ पे हो जाएगा। मोबाइल फ्रेंडली होते हैं, फास्ट होते हैं, रेस्पॉन्सिव होता है, सारा सब कुछ बिल्कुल वैसा का वैसा है, ठीक है। और ईमेल वगैरह सब कुछ आपको यहाँ पे मिलता है और सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। अब आता है नेक्स्ट गेटर बिल्डर। अब गाइस गेटर बिल्डर भी बिल्कुल वेब डॉट कॉम की तरह ही है। ये जो गेटर बिल्डर है ये होस्ट गेटर कंपनी की तरफ से है। होस्ट गेटर कंपनी ने अपना एक अलग प्लेटफॉर्म बनाया है जहां पर वेबसाइट बिल्डर भी मिलता है, होस्टिंग, डोमेन सब कुछ मिल जाता है। हालांकि होस्टिंग और डोमेन में तो पहले से डील करते ही थे होस्ट गेटर, अभी साथ में वेबसाइट बिल्डर भी निकाल दिया, इनका खुद का लॉन्च किया है। तो एक तरह से वर्डप्रेस का ऑल्टरनेटिव है ये, ठीक है। आप होस्टिंग डोमेन लो होस्ट गेटर से और साथ में वेबसाइट बिल्डर भी ले लो और सारा सब कुछ यहीं पर कर लो, जो करना है सब कुछ आप यहीं पर डायरेक्टली कर सकते हो। सिंपली विक्स जैसा ही सीन है इसका भी, ठीक है, वेब डॉट कॉम जैसा ही सीन है। आपको अब इन दोनों में से कौन सा चाहिए वो सेलेक्ट करना है। मेरे हिसाब से अगर हम यहाँ पर थोड़ा सा बेटर अगर देखें तो वेब डॉट कॉम रहेगा, ठीक है, क्योंकि इतना तो कहना बता क्योंकि बाकी सारी चीजें तो बिल्कुल सेम है। तो अब मेरे जो यूसेज के हिसाब से अगर मैं आपको बताऊं कि जितना मैंने यूज किया उस हिसाब से अगर मैं कहूँ तो यहाँ पर जो वेब डॉट कॉम है वो एक बेटर ऑप्शन है गेटर के कंपैरेटिवली। लेकिन गाइज टॉप फाइव की अगर बात करें तो ये पांचों है, ठीक है, इसको हम लेके चल सकते हैं। अब इनमें से जो कोई भी आप सेलेक्ट कर सकते हो। अब इन पांचों में से कौन सा सेलेक्ट करना ये कहना बहुत मुश्किल है क्योंकि ये दोनों तो बिल्कुल ही अलग प्रोडक्ट है, ठीक है। ये वेब डॉट कॉम और गेटर ये तीनों अलग प्रोडक्ट है और बाकी के तीनों वर्डप्रेस के साथ मिलकर काम करते हैं। तो अब इन दोनों में से अगर एक सेलेक्ट करना है तो वेब डॉट कॉम और अगर इन तीनों में से अगर एक सेलेक्ट करना है तो डीवी बिल्डर, ठीक है, डीवी बेस्ट है। अब कुछ भी कहो डीवी बेस्ट है। अब हम ये देखें कि वर्डप्रेस के साथ जाना है कि इनके साथ जाना है, तो गाइज मैं हमेशा जो जो मेरा आ, अपना खुद का जो पॉइंट ऑफ व्यू रहता है वो ये है कि आपको हमेशा वर्डप्रेस का जाना चाहिए, क्योंकि वर्डप्रेस में आपको जिस तरह का कस्टमाइजेशन मिलता है, जिस तरह का कंट्रोल मिलता है ना, वो आपको इन सब में नहीं मिलेगा, किसी भी हालत में नहीं मिल सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका बेस्ट ऑप्शन उस हिसाब से रहेगा वो रहेगा डीवी बिल्डर। तो इसका जो फ्री लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाके डायरेक्टली होस्टिंग परचेस करके अपना काम शुरू कर सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया वीडियो को लाइक जरूर कर दे, इससे हमें आगे और वीडियोस बनाने की मोटिवेशन मिलती है। और इसके अलावा कोई भी डाउट है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, आपके कमेंट का जवाब जरूर मिलेगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
तो दोस्तों उम्मीद है वीडियो पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए, और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि इससे मेरे आने वाले हर वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।